हेलो फ्रेंज कैसे आप लोग स्वागत आप सभी का हमारे चैनल सोशल लाइफ में आप देख रहें स्पेशल सीरीज शोनार बंगला और इस एपिसोड में हम 2019 की बंगलादेश की एकॉनमी के उपर बात करेंगे इससे पहले बात करते हैं दी स्पेक्टेटर इंडेक्स के बा बंगलादेश का जीडीपी ग्रोध 188 परसंट है सेकेंड नमबर पर आता है इथोपिया जिसका 180 परसंट है तीसरे नमबर पर चैना है 177 परसंट के साथ चौते नमबर पर इंडिया है 117 परसंट के साथ दोस्तों यहां पे एक बात क्लियर कर दों कि जो जीडीपी यह और अब यह आप देख रहे होगी कि चाईना ओलल कि फॉयंग मेजर एक्रोमी हैं तक हैं क्योंकि मेजर को इसे लिए बंगलादेश की government ने 2018 का overall जो GDP growth था वो 8% के उपर जाने की बात गही थी लेकिन World Bank और दूसरे organization ने इस GDP growth को 7.3 के पास लाकर खड़ा कर दिया खर 7.3 भी एक बहुत अच्छा number है और 2019 में ऐसा estimation है कि ये GDP 7% के उपर grow होगी और जो बंगलादेश का GDP होगा वो 314 billion US dollars होगा और जो GDP राएंग है दोस्तों वो है 39th आपको यहाँ पर यह बात याद दिला दू कि हमने बंगलादेश विजन 2021 के नाम से एक वीडियो बनाया था और उसमें हमने ये कहा था कि जो GDP है बंगलादेश की 2021 तक वो 370 billion dollars के mark को टच करेगी तो अब जिसी साब से grow हो रही है उससे ह हम ये कह सकते हैं कि 2020 में ये GDP 340 billion dollars और 2021 में ये 370 billion dollars का mark क्रॉस कर देगी और रही बाद GDP रांक की तो उसमें हमने कहा था कि 36 तक ये नंबर पहुंच सकता है तो दोस्तों 36 तो अभी मुश्किल लग रहा है लेकिन कोलंबिया और दिनमार्क दोनों को 2021 तक बंगलादेश ओट कर सकती है और 37th rank हासिल कर सकती है अब बात करते हैं PPP यानि Purchasing Power Parity के तो 750 से अभी ये नंबर 830 billion dollars पर आ गया है और 2021 तक 1 trillion dollar का माग भी तच कर लेगा और इसमें बंगलादेश का जो rank है वो 29th है दोस्तों बंगलादेश की GDP तेजी से ग्रो हो रही है उसी के साथ ग्रो हो GDP per capita 2019 का nominal GDP per capita 1900 यानि 1900 US dollars के पास है जबकि PPP का GDP per capita 5000 US dollars के पास है और पूरे चांस है कि 2030 तक nominal में भी और Purchasing Power Parity में भी बंगलादेश का GDP per capita 10,000 के उपर होगा और यहां पे ये बात आड़ कर दो के आने वाले समय में और तेजी से GDP ग्रो होगी क्यूंकि बंगलादेश का foreign remittance तेजी से बढ़ रहा है और उसी साब से बढ़ रहा है बंगलादेश का export जो कि 2018 में 40 billion dollar के mark को touch कर चुका है इसी के साथ साथ दोस्तों बंगलादेश में infrastructure project भी तेजी से बन रहा है और इस पर भी हम बहुत जल्ड वीडियो बनाएंगे आप नीचे comment में हमें जरूर ब अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को भी subscribe कर लिजिए और next किस topic पर वीडियो देखना चाहते हो वो भी हमें comment में जरूर बताना हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद